हेलो फ्रेंड्स, आज आपका हिंदी का पेपर देख सकते हैं। यहाँ पे 101% आपका वायरल प्रश्न पत्र लेके आ चुके हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं आपके लिए बहुत ही जरूरी पेपर प्रश्न पत्र है। इसमें से आपका बहुत क्वेश्चन लड़ने वाला है, तो पूरा वीडियो यहाँ पे हम 100 क्वेश्चन आपको बताएंगे। 100 क्वेश्चन आप देख के जाइएगा, 100% आपका एकदम आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट साबित होने वाला है। यहाँ पे एक नंबर आज से आप देख सकते हैं, यहाँ पे एक नंबर यहाँ पे आपको बताता बता देते हैं, आपको क्वेश्चन है आपका एक नंबर यहाँ पे देख सकते हैं। एक नंबर क्वेश्चन है कि the rise the rise एवं fall fall of the Hindu women किसकी रचना है, किसकी रचना है? तो इसका ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, भीमराव अंबेडकर हो जाएगा। यहाँ पे आपको 100 प्रश्न हम आपको कराएंगे जो कि आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक। तो 100 क्वेश्चन आप करके जाइएगा, 100 क्वेश्चन आप करके जाइएगा, एग्जाम के बाद बताइएगा आपका एग्जाम कैसा गया है, एग्जाम के बाद बताइएगा आपकी आपका एग्जाम कैसा गया है। तो 100 क्वेश्चन आपको बताएंगे जिसमें से केवल आपको 50 क्वेश्चन मात्र बनाना होगा, 50 क्वेश्चन बनाना होगा, ठीक। तो चलिए दो नंबर क्वेश्चन देखते हैं। दो नंबर क्वेश्चन है कि सेन साहब की नई मोटर कार किस रंग की थी? तो आप पढ़े होंगे कहानी की किस रंग की थी, तो काले रंग की थी। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा इसका, ए हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। फुल वीडियो याद कर लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर तीन नंबर क्वेश्चन देखते हैं। तीन नंबर क्वेश्चन है कि मैक्स मुलर की दृष्टि से सर्वाधिक संपदा और प्राकृतिक सौंदर्य से परिपूर्ण कौन सा देश है? तो परिपूर्ण कौन सा देश है? तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा, भारत देश है। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ठीक। तो चलिए क्वेश्चन नंबर चार की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर चार है यहाँ पे आपका, देख सकते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर चार है आपका। सौ क्वेश्चन को आप याद कर लीजिएगा, केवल आपको पचासी क्वेश्चन बनाना होगा। एग्जाम के बाद बताइएगा आपका एग्जाम कैसा गया है, ठीक। एग्जाम के बाद फिर से आइएगा इस वीडियो में और कमेंट कीजिएगा आपका एग्जाम कैसा गया है, ठीक। तो चलिए क्वेश्चन नंबर चार देखते हैं। क्वेश्चन नंबर चार है आपका कि मनुष्य में जो घृणा है, मनुष्य में जो घृणा है और जो अन्यास अन्यास बिना सिखाए आ जाती है वह पशुता पशुत्व का घोतक और घोतक है और अपने अपने को संयत संयत रखना संयत रखना दूसरों दूसरों के मनोभावों का आदर करना मनुष्य का स्व स्वधर्म है। डॉट डॉट यह पंक्ति किस शीर्षक पाठ की है? तो यह पंक्ति जो किस किस शीर्षक पाठ की है? तो इसका ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, नाखून क्यों बढ़ते हैं। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा, ठीक। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ठीक। सौ क्वेश्चन को आप याद कर लीजिएगा, सौ क्वेश्चन आपके लिए बहुत ही जरूरी प्रश्न पत्र है, ठीक। क्वेश्चन नंबर पाँच है आपका कि मैंडलीफ किसकी रचना है, मैंडलीफ किसकी रचना है? तो पाँच का क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, गुणाकर मूल्य की हो जाएगा, गुणाकर मूला हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर छः देखते हैं। क्वेश्चन नंबर छः है कि देवगिरी के यादव शासकों के लेख लेख किस लिपि में है, किस लिपि में है? तो छः का क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए हो जाएगा, नंदी नागरी हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि लेखक अमरकांत को किस लेखक लेखन के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार पुरस्कार प्राप्त हो हो चुका है, प्राप्त हो चुका है। इसका, उसका ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा, कथा लेखन हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके यहाँ पे है कि बहादुर कैसा लड़का था, बहादुर कैसा लड़का था? तो आठ का ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा, हंसमुख और मेहनती लड़का था, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि जो महत्व ऐतिहासिक भौतिकवाद भौतिकवाद के लिए इतिहास का है वह वही आलोचना के लिए साहित्य की परंपरा का है। यह पंक्ति किस पाठ की शीर्षक पाठ की है? तो नौ का सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, परंपरा का मूल्यांकन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि कौन आमलेट नहीं खाता था? कौन आमलेट नहीं खाता था? तो पंडित बिरजू महाराज जो थे आमलेट नहीं खाते थे, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके यहाँ पे ग्यारह नंबर कि अशोक अशोक वाजपेयी के पिता का क्या नाम था? तो पिता का क्या नाम था? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? परमानंद वाजपेयी, ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर बारह की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर बारह है आपका यहाँ पे, चलिए क्वेश्चन नंबर बारह की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर बारह है आपका यहाँ पे कि विलनव विलनव क्या था, क्या है, विलनव क्या है? तो विलनव क्या है, इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? फ्रांस का एक छोटा सा गांव है। ठीक, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि लेखक को गीले कपड़े में देखकर कौन नाराज हुई? कौन नाराज हुई थी? तो तेरह का क्या हो जाएगा? दीदी नाराज हुई थी, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि लेखक यतीन्द्र मिश्र का जन्म कब हुआ था? तो कब हुआ था? तो चौदह का सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, उन्नीस सौ सतहत्तर में हुआ था। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका यहाँ पे कि जीवन के जीवन के आरंभिक दिनों में बिस्मिल्लाह खां को संगीत संगीत के प्रति संगीत के प्रति आसक्ति कैसे हुई? आसक्ति कैसे हुई? पंद्रह का क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा यहाँ पे कि रसूल रसूलन बाई और बतूलन बतूलन बाई के संगीत से, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका यहाँ पे कि काशी किसकी पाठशाला है? काशी की किसकी पाठशाला है? इसका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, संस्कृति की पाठशाला है। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि राष्ट्रपति राष्ट्रपिता महात्मा गांधी का जन्म कब हुआ था? तो कब हुआ था? इसका ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? अठारह सौ उनहत्तर, ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि गांधी जी को महात्मा किसने कहा था? तो गांधी जी को महात्मा किसने कहा था? इसका ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? Rabindranath Tagore, option number C D हो जाएगा। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि किसकी किसका किसका विवाद विवाद संपद महाभारत पहले पहल प्रस्तुत किया जाने वाला था? तो इसका उन्नीस का क्या हो जाएगा? पीटर ब्रूक का, पीटर ब्रूक का हो जाएगा। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका यहाँ पे कि बिरजू महाराज सबसे बड़ा सबसे बड़ा एग्जामिनर या जज किसे मानते थे? तो किसे मानते थे? तो इसका बीस का सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, अपनी अम्मा को मानते थे, इसका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। ठीक, तो यहाँ पे बीस क्वेश्चन कर लिए हैं। ठीक, यहाँ पे अस्सी क्वेश्चन और है आपका, पूरा क्वेश्चन आप करके जाइएगा, पूरा क्वेश्चन याद कर ही के जाइएगा। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। पूरा क्वेश्चन को आप याद कर लीजिएगा, एग्जाम के बाद बताइएगा आपका एग्जाम कैसा गया है, आपका कितना क्वेश्चन इस वीडियो से लड़ा है, इस, इस क्वेश्चन से आपका कितना क्वेश्चन लड़ा है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि द का उच्चारण स्थान क्या है? द का उच्चारण स्थान क्या है? तो दंत हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निश्चल शब्द का संधि विच्छेद क्या है? नेक्स्ट तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? निश्चल हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि निम्न में शुद्ध शब्द कौन है? शुद्ध शब्द कौन है? तो तेईस का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, स्मरण हो जाएगा। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका यहाँ पे, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि मई शब्द में कौन संज्ञा है? मई शब्द में कौन संज्ञा है? तो इसका सही आंसर व्यक्तिवाचक हो जाएगा। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि अपराध शब्द, अपराध शब्द कौन लिंग है? अपराध शब्द कौन लिंग है? तो पुल्लिंग हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कर्पूरी शब्द है, कर्पूरी शब्द है तो छब्बीस का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, तत्सम है। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि श्याम शब्द का स्त्रीलिंग क्या है? श्याम शब्द का स्त्रीलिंग क्या है? तो श्यामा हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि जल डा, डाल पर डाल पर चिड़िया गाती है यह पंक्ति, यह किस कारक का उदाहरण है? तो अट्ठाईस का सही आंसर क्या हो जाएगा? अधिकरण हो जाएगा। ठीक, यहाँ पे पर है तो अधिकरण हो जाएगा। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि यह कलम किसकी है, यह किस विशेषण का उदाहरण है? किस विशेषण का उदाहरण है? इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? सार्वनामिक हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मैं खाना खा लिया, खा खा लिया है किस काल का, किस काल का उदाहरण है? तो किस काल का उदाहरण है? सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, वर्तमान काल का उदाहरण है। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि पुष्प शब्द है, पुष्प शब्द क्या हो जाएगा? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? तत्सम हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका बत्तीस नंबर क्वेश्चन है कि ऐसे शब्द, ऐसे शब्द जो यौगिक, यौगिक तो होते हैं पर अर्थ के, अर्थ के विचार से अपने सामान्य अर्थ को छोड़, सामान्य अर्थ को छोड़ किसी परंपरा से विशेषण, विशेष, विशेष अर्थ के परिचायक कहलाते हैं, परिचारक, परिचायक हैं कहलाते हैं। तो बत्तीस का सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, योग रूढ़ हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पराजय का, पराजय शब्द में उपसर्ग है, पराजय शब्द में पर, पराजोर जय, ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा, परा हो जाएगा। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, उपसर्ग आगे लगता है प्रत्यय पीछे लगता है, याद रखिएगा। त्यागी शब्द में प्रत्यय है, प्रत्यय निकालना है, तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? त्यागी, तो इसका सही आंसर क्या हो गी हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि चाचा शब्द का विशेषण है, चाचा शब्द का विशेषण चचेरा हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि सुल, सुलपानी शब्द कौन समास है? सुलपानी शब्द कौन समास है? तो छत्तीस का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, बहुव्रीहि हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका यहाँ पे, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि निम्न में शुद्ध वाक्य कौन है? शुद्ध वाक्य कौन है? इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? राम ने पुस्तक खरीदी, ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि द्रव्यवाचक संज्ञा का उदाहरण है, द्रव्यवाचक संज्ञा का उदाहरण है दूध है। ठीक, द्रव्यवाचक कौन है? दूध है। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि अपने, उसने अपने भाई का घर खरीदा किस, किस वाक्य का उदाहरण है? किस वाक्य का उदाहरण है? तो सरल वाक्य का उदाहरण है। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि सजीव शब्द का विलोम है, सजीव शब्द का विलोम क्या हो जाएगा? निर्जीव हो जाएगा। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि जपजी किसकी रचना है? जपजी किसकी रचना है? तो गुरु नानक की रचना है, ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके यहाँ पे, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि जटा जटा मुकुट तन, जटा मुकुट तन भसम लगाई व, वसन छोड़ी तन नगन भया किस प, किस कविता का पंक्ति है? तो इसका बयालीस का क्या हो जाएगा? रामनाथ बिनु जग, जगी जन्मा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि रसखान रसखान चरित्र प्रेम वाटिका किस प्रकार की की रचनाएं हैं? किस प्रकार की रचनाएं हैं? तो तैंतालीस का ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, प्रेम प्रेम निरूपण संबंधी, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि इनमें से इनमें से किसका सवैया और धनाक्षरी अत्यंत प्रसिद्ध है? तो इसका ऑप्शन दिखा देते हैं आपको। इसका ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा यहाँ पे? चौवालीस का ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा, धनानंद हो जाएगा। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि रसिक समाज की स्थापना किसने की? रसिक समाज की स्थापना किसने की? तो इसका ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? पैंतालीस का बी हो जाएगा, बद्रीनाथ बद्रीनारायण चौधरी प्रेमधन हो जाएगा। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि बीना किसकी रचना है? बीना किनकी रचना है? तो छियालीस का सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, सुमित्रा नंदन पंत की। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि रामधारी सिंह दिनकर का जन्म कब हुआ था? तो सैंतालीस का क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर यहाँ पे? चलिए ऑप्शन दिखा देते हैं आपको। सैंतालीस का सैंतालीस का ऑप्शन नंबर तेईस सितंबर उन्नीस सौ आठ, ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि अपने सामने शीर्षक काव्य संग्रह किसकी रचना है? तो किसकी रचना? अड़तालीस का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, कुंवर नारायण की रचना है। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि बूढ़ा चौकीदार वृक्ष कहाँ मिलता था? कहाँ मिलता था? तो उन्नीस का क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, घर के दरवाजे पर। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका यहाँ पे कि तुर्की की तुर्की के महाकवि नाजिम हिक हिकमत की कविताओं का अनुवाद वीरेंद्र डंगवाल ने किस रूप में किया? तो किस रूप में किया था? पचास का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, पहल पुस्तिका। तो यहाँ पे पचास क्वेश्चन कर लिए हैं। ठीक है, पचासी क्वेश्चन आपको बनाना रहता है, पचास क्वेश्चन अभी और आपका बाकी है, तो पूरा क्वेश्चन करके जाइएगा। ठीक, और एग्जाम के बाद बताइएगा आपका एग्जाम कैसा गया है। ठीक, फिर से आइएगा इस वीडियो में और कमेंट कीजिएगा कि आपका एग्जाम कैसा गया है। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका यहाँ पे कि रेनर मारिया रिल्के की माता का क्या नाम था? तो माता का क्या नाम था? तो सोफिया, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि किनकी किनकी आरंभिक काव्य प्रकृति और सौंदर्य के संवेदन संवेदनशील अभिव्यक्तियों से परिपूर्ण है? तो तिरपन का क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर यहाँ पे? बावन का क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर यहाँ पे? ए हो जाएगा, सुमित्रानंदन पंत हो जाएगा, सुमित्रानंदन पंत हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि कवि प्रेमघन के अनुसार भारत में आज आज कौन सी वस्तु दिखाई नहीं देती? दिखाई नहीं देती, इसका ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? भारतीयता दिखाई नहीं देती, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। ठीक ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि कवि गुरु नानक के अनुसार, कवि गुरु नानक के अनुसार इस दुनिया में राम नाम कीर्तन के बिना क्या व्यर्थ है? क्या व्यर्थ है? तो चौवन का क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, जन्म और जीवन व्यर्थ है। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि उत्तर प्रियदर्शनी शीर्षक नाटक किनकी रचना है? तो किनकी रचना है? पचपन का क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्य अज्ञेय हो जाएगा। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि जनता की रो रो के राह समय में ताव कहाँ, वह जिधर चाहती काल उधर ही मुड़ता है। प्रस्तुत पंक्तियाँ किस कविता से उद्भूत है? उद्भूत है। तो इसका सही आंसर छप्पन का क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, जनतंत्र का जन्म हो जाएगा। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि कुंवर नारायण कुंवर नारायण का जन्म कब हुआ था? तो कब हुआ था? तो संतावन का क्या हो जाएगा? उन्नीस सौ सत्ताईस हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि हमारी नींद कविता में किसका किसका जीवन क्रम पूरा हुआ? किसका जीवन क्रम पूरा हुआ? तो अंठावन का सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, मक्खी का। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि सुमित्रा नंदन पंत का अंतिम काव्य है, अंतिम काव्य क्या है? उनसठ का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, लो लोका लोकायतन है। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका साठ नंबर। ठीक, चलिए साठ नंबर क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि मानव का रचा हुआ सूरज मानव को भाप बना बनाकर सोख गया, यह पंक्ति किस कविता से उद्भूत है? तो साठ का सही आंसर क्या हो जाएगा? हिरोशिमा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि जो पुरुष कविता रचता है के लिए एक शब्द है, एक शब्द क्या है? इसका ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? कवि हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि एक आंख से देखना मुहावरे का अर्थ है, एक मुहावरे का अर्थ क्या हो जाएगा? बराबर मान, मान, मानना। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि यर अलव क्या है? यर अलावा क्या है? तो तिरसठ का ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा। ठीक, तिरसठ का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, अंतस्थ व्यंजन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि यशोधरा के संधि विच्छेद क्या होगा? यशोधरा का संधि विच्छेद क्या हो जाएगा? यशोधरा, ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि हरि शब्द के कौन संज्ञा है? हरि शब्द कौन संज्ञा है? इसका ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? व्यक्तिवाचक संज्ञा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका यहाँ पे कि रात को पहरा देने वाला आज घर चला गया किस पदबंध का उदाहरण है? तो छियासठ का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, संज्ञा पदबंध का उदाहरण है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि निम्न में शुद्ध वाक्य, शुद्ध वाक्य कौन है? शुद्ध वाक्य कौन है? सिक्सटी सेवन का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, राजा दशरथ की तीन रानियां थी। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि सब धन की, सब धन किस विशेषण का उदाहरण है? सब धन किस विशेषण का? तो परिणाम बोधक, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि गोमल शब्द है, गोमल शब्द है, चलिए इसका ऑप्शन देख लेते हैं। गोमल शब्द है तो गोमल कौन सा शब्द है यहाँ पे देख लीजिए, ऑप्शन नंबर दिया हुआ है। तो गोमल जो है आपका कौन सा शब्द है? तो तत्सम हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि उपकार शब्द में उपसर्ग है, उपसार उप, उपसर्ग कौन सा है? तो उप हो जाएगा। उपसर्ग जो है पहले लगता है, प्रत्यय पीछे लगता है। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि शब्दांश की, शब्दांश कितने प्रकार के होते हैं? शब्दांश कितने प्रकार के होते हैं? तो दो प्रकार के, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका यहाँ पे, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सर्प शब्द में प्रत्यय है, सर्प शब्द में प्रत्यय है तो अ हो जाएगा, सर्प जोड़ अ हो जाएगा। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि अपमान शब्द में विशेषण है, अपमान का शब्द का विशेषण क्या होगा? तो अपमानित हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि सभापति शब्द में कौन सा समास है? सभापति में तो तत्पुरुष समास हो जाएगा, सभा का पति हो जाएगा। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका यहाँ पे चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि नाली नाली में बहता हुआ पानी किस पदबंध का उदाहरण उदाहरण है? तो ये विशेषण पदबंध का उदाहरण है। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके यहाँ पे कि जो छात्र परिश्रम करेंगे उन्हें सफलता अवश्य मिलेगी, रचना रचना की दृष्टि से किस प्रकार का काव्य है, वाक्य है? तो सिक्सटी सेवन का क्या हो जाएगा, इसका सिक्सटी सिक्स का क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, मिश्र वाक्य हो जाएगा। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि आकाश शब्द का पर्यायवाची शब्द है, आकाश शब्द का पर्यायवाची शब्द नभ हो जाएगा। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके यहाँ पे कि अंधकार शब्द का विलोम क्या होगा, अंधकार शब्द का विलोम क्या हो जाएगा, तो प्रकाश हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि शिव का उपासक के लिए एक शब्द है, शिव का उपासक के लिए शैव हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका यहाँ पे, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि घी घी के दिए जलाना मुहावरे का क्या अर्थ है, मुहावरे का क्या अर्थ है, तो इसका हो जाएगा अप्रत्याशित लाभ का लाभ पर प्रसन्नता हो जाएगा। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि सोना सोना कौन लिंग है, सोना जो धातु है कौन लिंग है, तो पुल्लिंग हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि घड़ी शब्द कौन संज्ञा है, तो घड़ी शब्द कौन संज्ञा है, तो जातिवाचक संज्ञा है, घड़ी जो है जातिवाचक संज्ञा हो जाएगा। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। जेठ शब्द का स्त्रीलिंग रूप क्या होगा, जेठ का क्या हो जाएगा, तो जेठानी हो जाएगा, इसका ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका बखूबी शब्द में कौन सा समास है, बखूबी शब्द कौन सा समास है, तो अव्ययभाव हो जाएगा। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि रमेश आ रहा होगा किस काल का उदाहरण है, रमेश आ रहा होगा तो भविष्यत काल हो जाएगा, पचासी का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है की ओर बढ़ते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि मगम्मा को किससे विवाद था, तो किसका किससे विवाद था, इसका ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, बहू से विवाद था। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि किस चिंता से लक्ष्मी को नींद नहीं आती थी, तो नहीं आती थी, तो इसका ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा, बाढ़ की। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि सात कोरी होता का जन्म कब हुआ था, तो कब हुआ था, तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर उन्नीस सौ उनतीस, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि माँ के माँ के दोनों पुत्र पढ़ लिख कर पढ़ लिख कर कहाँ काम काम में लगे थे, तो ये आपके शहर में लगे थे। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा यहाँ पे, यहाँ पे देख लीजिए ऑप्शन नंबर डी में है, ऑप्शन नंबर डी में है शहर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि मंगू कितने वर्ष की थी की है, मंगू कितने वर्ष की है, तो बारह वर्ष की है, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि मदुरै मदुरै पांड्य लोगों की दूसरी राजधानी है, यह कहाँ लिखा हुआ है, यह कहाँ लिखा हुआ है, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, कांडवेल का, का, काल्डवेल के तुलनात्मक व्याकरण में। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका बल्लीमाल की लड़की का क्या नाम था, तो लड़की का क्या नाम था, तो 92 का क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, पपाती हो जाएगा। ठीक, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, पपाती हो जाएगा। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आप देख, क्या देखते हैं कि बल्लीमाल की किस रंग की साइकिल रिक्शे पर सवार हुई, किस रंग की साइकिल पर सवार हुई थी, तो पीले रंग की थी। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि सीता क्या देखकर रुआसी रुआसी हो गई, क्या देखकर हो गई थी, तो आपका काला काला ओढ़ना, ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि नारायण की पत्नी का क्या नाम था, नारायण की पत्नी का क्या नाम था, तो भवरी था, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका यहाँ पे कि हेड नर्स हेड नर्स का नाम क्या था? तो हेड नर्स का नाम क्या था? तो मिरांडा था, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके यहाँ पे, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि वेदना की वेदना कितनी कितनी क्रूरता से कांच रही है थी, उसका साक्षात्कार किसे किसे जीवन में पहली बार हुआ? तो किसे हुआ था? तो नाइन्टी सेवन का क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, पुत्र को हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि ढहते विश्वास शीर्षक कहानी में स्कूल के दो कमरों में लगभग कितने लोग लोग खचाखच भर गए? तो 98 का क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, सौ, दो सौ के करीब हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका यहाँ पे, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि श्रीनिवास किसके साहित्यकार हैं? किसके साहित्यकार हैं? इसका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, कर्ण कन्नड़ के। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि अच्युत किसका बेटा था? तो अच्युत किसका बेटा था? तो लक्ष्मी का था। तो यहाँ पे हम टोटल सौ क्वेश्चन कर लिए हैं। सौ क्वेश्चन को आप याद कर लीजिएगा, एकदम आपका हंड्रेड परसेंट आप पूरा याद कर लीजिएगा, ये आपके आपके लिए बहुत ही ज़रूरी है। ठीक, ये पूरा क्वेश्चन आपके लिए बहुत ही हंड्रेड परसेंट आपके लिए ज़रूरी है। इसमें से बहुत क्वेश्चन आपका टकरा जाएगा। ठीक, और आपका जैसा भी एग्जाम जाएगा इस वीडियो में आपके कमेंट जरूर कीजिएगा। और आपका मैथ का भी पेपर इसी के बाद डालने वाले हैं, तो मैथ का पेपर के लिए भी चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा और वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।